Hello friends, welcome to NS classes, my name is Neetu. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ZEROSEHEROBATCH की पहली क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले मैंने ZEROSEHEROBATCH के बारे में आपको पूरा बताया था कि ये बैच जो है वो किस किन किन उसके लिए एग्ज़ाम, किन किन एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। सेकंड, मैंने आपको बताया था कि इस कोर्स के अंदर हम क्या क्या करने वाले हैं, किस तरीके से हम तैयारी करेंगे। जिन बच्चों ने पहले पहले वाली दो क्लासेस नहीं देखी हैं वो प्लेलिस्ट में जाओ और वहाँ से जो है वो क्लास को देख सकते हो, ठीक है। तो भाई स्टार्ट करते हैं हमारा कोर्स आज का। और I hope आप ये जो क्लास है ना वो काफ़ी ज़्यादा जो है एंजॉय करने वाले हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि यहाँ पर जो है अलग-अलग जो है स्टेट की, सेंट्रल की जो है हम बुक्स पढ़ेंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि भाई जितना आपका TGT PGT का एग्ज़ाम में जो आता है ना वो आपका जो है बुक्स के अंदर से ही आता है, बाहर से नहीं आता। और कुछ चीज़ें जो हैं वो आउट ऑफ आ जाती हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप 90 नंबर का पेपर आ रहा है, अगर आपको 80 नंबर वहाँ से देखने को मिल गए तो 10 नंबर कोई बात नहीं भाई, टॉप तो कोई नहीं करता, आपको तो सिर्फ जो है एक जॉब लेनी है, ठीक है। तो भाई आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी तीसरी क्लास। तीसरी क्लास को पढ़ने वाले हैं और ये जो तीसरी क्लास है वो आपकी KVS की बुक में से ली गई है। थर्ड क्लास पढ़ेंगे, KVS की बुक में से पढ़ने वाले हैं। क्लास को काफ़ी इंजॉय करने वाले हो, स्टार्टिंग टू एंड बिल्कुल देखना, क्योंकि यहाँ पर आपको होमवर्क दिया जाएगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग टू एंड देखना है ताकि आप होमवर्क कर सको। फिल इन द ब्लैंक्स होंगे जिनका जो है आपको आंसर करना पड़ेगा, ठीक है। ये आपका होमवर्क है और ये आपको डेफिनेटली करना है अगर आप सीरियस हो किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, चाहे वो HSSC PGT का हो, चाहे वो KVS का हो, चाहे वो आपका NVS का हो, चाहे वो आपका राजस्थान का हो, चाहे वो आपका EMRS का हो, किसी का भी हो, अगर आपका एग्जाम क्लियर करना है तो आपको आंसर करने पड़ेंगे। क्लास को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखना पड़ेगा, ठीक है। बिल्कुल बेसिक चीज़ें करवाऊंगी, इसलिए करवा रही हूँ। मैंने आपको पहले भी बताया था कि कई बच्चे क्या होते हैं जो ट्वेल्थ तक जिनके पास कंप्यूटर नहीं था, बाद में एकदम से उन्होंने कंप्यूटर लिया तो उन, उनका जो बेसिक है ना वो रह जाता है, जिस वजह से वो नेट लेवल का पढ़ लेते हैं, लेकिन बेसिक अच्छे से क्लियर ना होने की वजह से उनको एग्जाम में जो है काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी लगती है कि ये कहाँ से आ गई, ठीक है। लेकिन जब आप इन सारी बुक्स को पढ़ोगे ना तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर आउट होंगी। और आप यकीन नहीं करोगे कि भाई जो अभी DSSB TGT के जो एग्जाम हुए थे, DSSSB TGT के एग्जाम के कुछ क्वेश्चन जो हैं वो थर्ड क्लास में से भी आए हुए हैं KVS की। तो भाई मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा क्वेश्चन आया था, तो भाई सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो I hope आपको ओवरव्यू मिल गया है। अब देखो भाई इसमें हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले है आपका कंप्यूटर का बिल्कुल बेसिक पढ़ेंगे, बिल्कुल बेसिक जो तीसरी क्लास में आ जाता है, बिल्कुल बेसिक, आप समझ सकते हो कि कितना बेसिक होगा, ठीक है। उसके बाद जो है पेंट ब्रश, आपको पेंट ब्रश के बारे में थोड़ा और जानने को मिलेगा, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैं आपको नॉर्मल एक इंट्रो दूंगी। ज़्यादा जो है इन दो, दो सब्जेक्ट्स में से मैं नहीं करवाने वाली हूँ, क्योंकि यहाँ से इतना ज़्यादा नहीं आता है, क्योंकि हमें जो है अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है, ठीक है। उसके बाद जो है डेस्कटॉप के बारे में पढ़ेंगे, कीबोर्ड के बारे में पढ़ेंगे, माउस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। कंप्यूटर पेरिफेरल्स हो गए आपके। फिर आपका M S Word, M S Word जो है वो थर्ड क्लास से ही स्टार्ट हो जाता है और एम एस वर्ड में से क्वेश्चन आते हैं। More about M S Word, फिर जो है थोड़ा सा और जानेंगे छठे चैप्टर में, और लास्ट चैप्टर है आपका इंटरनेट, ठीक है। तो ये सात चैप्टर हैं भाई। पहला है कंप्यूटर का बेसिक, सेकंड है आपका fun with paint brush, third है आपका more about paint brush, fourth है आपका अबाउट डेस्कटॉप, डेस्कटॉप के बारे में पूरा बताया जाएगा और आपके कंप्यूटर पेरिफेरल्स के बारे में बताया जाएगा। फिर आपका एम एस वर्ड, फिर थोड़ा सा जो है एम एस वर्ड के बारे में और है, और लास्ट में आपका इंटरनेट है। और फिर जो है आप क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। और हर जैसे मैंने कंप्यूटर का बेसिक करवाया, पहले पहला चैप्टर आपने किया कंप्यूटर का बेसिक, उसके बाद जो है उसके कुछ क्वेश्चंस आएंगे। आपको पहला चैप्टर करना है, वीडियो को रोकना है और उसके आंसर्स करने हैं। भाई पहली क्लास है इसलिए सारी चीज़ें डिटेल में बता रही हूँ। उसके बाद जब हम फोर्थ क्लास के फोर्थ क्लास की बुक देखेंगे तो मैं इतना डिटेल में नहीं करवाऊंगी, आप फटाक से जैसे मैंने बताया वो आप करते जाना, ठीक है। ओके भाई, अब ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए अपनी क्लास को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले यूनिट वन है हमारी कंप्यूटर के बेसिक की, ठीक है। तो भाई सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि कंप्यूटर क्या होता है। सभी बच्चों को पता है भाई, आपने मास्टर किया हुआ है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं, बीटेक किया हुआ है, एमसीए किया हुआ है, एमटेक किया हुआ है, तो भाई ये आपको पता है। लेकिन एक बार रिवीजन के लिए फटाफट देख लो कि तीसरी क्लास में क्या दिया गया है, क्योंकि भाई आप भी एज ए टीचर बनना चाहते हो तो आपको भी तो बच्चों को पढ़ाना है और आपको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ही अच्छे से करनी है। तो उसके लिए जो है आपको सारी चीज़ें जो है अच्छे से क्लियर होनी चाहिए और आपको सारी ये पता होना चाहिए कि थर्ड क्लास में क्या है, फोर्थ में क्या है, फिफ्थ में क्या है, सिक्स्थ में क्या है, सेवन्थ में क्या है, ताकि आप एक अच्छे टीचर बन सको, ठीक है। ओके, कंप्यूटर क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, यानी कि बिजली से चलने वाली मशीन है, ठीक है। It runs on electricity, obviously बिजली से चलती है। भी थर्ड क्लास के बच्चों को ऐसे तो बताएंगे कि भी बिजली से वॉशिंग मशीन चलती है, फ्रिज चलता है, ऐसे ही कंप्यूटर भी क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो कि चलती है किससे? बिजली से, ठीक है। It takes input from you, मतलब ये हमसे जो है वो इनपुट लेती है। It takes use some program, मतलब क्या करती है? इट यूजेस सम प्रोग्राम, ठीक है। तो आपको एग्जाम में देखो यहीं से क्वेश्चन आने स्टार्ट हो गए हैं, यहीं से क्वेश्चन आने स्टार्ट हो गए हैं। आपको जो है KVS हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, प्रोग्राम की डेफिनेशन बिल्कुल पूछी जाती है। प्रोग्राम की डेफिनेशन पूछी जाती है, बोलेगा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या होते हैं, तो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आपके क्या होते हैं? प्रोग्राम। तो यहीं से जो है आपका पहला क्वेश्चन बन गया। देखो भाई थर्ड क्लास की बुक है, लेकिन यहीं से जो है आपका क्वेश्चन बन गया है। तो इट यूजेस सम प्रोग्राम, और प्रोग्राम की डेफिनेशन क्या है? Set of instruction to process this input, है ना, कि भाई आप इन पे इनपुट पे क्या कर रहे हो? प्रोसेस कर रहे हो। फाइनली जब आपने प्रोसेस आपको इनपुट मिल गई है, आपने इनपुट दिया, फिर आपने जो है उस पर क्या किया, प्रोसेस किया, प्रोसेसिंग की, और फाइनली ये क्या डिलीवर करता है, ये आपको आउटपुट डिलीवर करता है एज your requirement. जो भी अगर आपने ए प्लस बी का सम दिया है तो भाई आपको जो आपने ए की वैल्यू दी दस और बी की वैल्यू दी पच्चीस, तो आपको सम करके आउटपुट क्या मिलेगी भाई, थर्टी फाइव। तो भाई जैसी मैंने आउटपुट चाहिए थी अकॉर्डिंग टू, मतलब मेरी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है मुझे आउटपुट मिल गई है, ठीक है। It can also store your data, यानी कि स्टोर का मतलब क्या है, यहाँ पर आपका कंसेप्ट इंट्रोड्यूस हो रहा है मेमोरी का। कौन सा कंसेप्ट इंट्रोड्यूस हो रहा है, मेमोरी का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो ये जो है आपके डेटा को स्टोर भी करता है। You can retrieve the data later on, बाद में आप अब डेटा को ले सकते हो। जैसे आपने कंप्यूटर में कोई भी चीज़ स्टोर कर दी और बाद में जब आपको जरूरत पड़ेगी तो आप वहां से निकाल सकते हो, निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो। तो बस यही बात है। Computer follow input process output cycle. तो कंप्यूटर किसको फॉलो करता है, इनपुट होता है, आउटपुट होता है और आपकी प्रोसेस होती है, ठीक है। तो यही तो आप पढ़ते हो भाई, यही तो हम मेन चीज़ें पढ़ते हैं कि भाई यहाँ से इनपुट हो गई, ये आपका जो है प्रोसेस हो गया और ये आपको आउटपुट हो गई। इस प्रोसेस के अंदर जिसको आप सीपीयू कहते हो, और सीपीयू आपका क्या होता है, ब्रेन होता है, और इसके अंदर आपकी तीन चीज़ें होती हैं। कौन कौन सी होती हैं, फटाफट जो है मेरे साथ बोलो, कौन कौन सी तीन चीज़ें होती हैं, कौन कौन सी होती हैं। एएलयू होता है, सीयू होता है और आपका जो है रजिस्टर होते हैं, या फिर जिसको आप मेमोरी यूनिट भी कहते हो, ठीक है। ये तीन चीजें मेन होती हैं, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है और ये चीजें आगे एक्सप्लेन में है, आगे डिटेल में है भाई, ठीक है। तो I hope आपको ये जो तीन लाइन है ना, यहाँ से काफी कुछ सीखने को मिल गया होगा। काफी कुछ सीखने को मिला कि नहीं मिला? मिला ना, ठीक है। वैसे तो आप सबको पता है, आता है, मैं मानती हूँ, लेकिन बस एक बार रिवीजन और आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या है, है ना, तो आप कुछ भी कर सकते हो। ये आपका कंप्यूटर है भाई, ठीक है। अब parts of computer and their functionality, कि पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर क्या है। देखो ये आपका पहला क्या है, मॉनिटर और एलसीडी है, है ना भाई, जिससे आप कंप्यूटर को मेन है, ये आपका मेन पार्ट है। बिना ऐसे क्या कुछ हो सकता है? नहीं हो सकता भाई, ये तो मेन है, ठीक है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट मेन है कि नहीं भाई, आप इसके बिना कंप्यूटर का काम चला सकते हो? नहीं चला सकते। कीबोर्ड मेन है कि नहीं? बिल्कुल है, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपके पार्ट है कंप्यूटर के, और ठीक है, और हर एक पार्ट का जो है अपना अपना अलग अलग रोल है। ये आपका क्या है, माउस है, ये आपका क्या है, स्पीकर है, ये आपका क्या है, प्रिंटर है, ठीक है। क्लियर है भाई, ये सब क्या है, आपके कंप्यूटर के पार्ट हैं। उसके बाद है starting and shutting down the computer की, भाई आप कंप्यूटर को स्टार्ट कैसे करते हो, शट डाउन कैसे करते हो। मुझे पता है आप सभी को पता है, लेकिन बस थोड़ा सा एक बार फटाफट देख लेते हैं। Plug in your computer and all peripheral, ठीक है भाई, प्लग इन करो कंप्यूटर को और जितने भी आपके पेरिफेरल हैं यानी कि इनपुट आउटपुट है। पेरिफेरल का मतलब क्या है, इनपुट भी और आउटपुट भी दोनों आएंगे इसमें, इनपुट भी आएगा और आउटपुट भी आएगा, ठीक है। जितने भी डिवाइस हैं उसको क्या कर दो, अटैच करवा दो, ठीक है। सेकेंड स्टेप में क्या बोल रहा है, स्विच ऑन your UPS, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन जो है, यहाँ पे देखो यूपीएस की फुल फॉर्म क्या है, कोई बच्चा कमेंट सेक्शन में बताएगा? तो uninterrupted power supply to your computer, ठीक है। वैसे तो इसकी दे रखी है, लेकिन आप भी एक बार रिप्लाई कर देना ताकि आपको याद रहे, ठीक है। Press power button of your CPU then computer will boot up, ठीक है।
आप क्या करोगे, सीपीयू का जो बटन है उसको प्रेस करोगे, जो कंप्यूटर है वो बूट होने लग जाता है। और जब कंप्यूटर की बूटिंग होती है तो उस जो बूटिंग वो कहाँ पर स्टोर होती है, रैम के अंदर या रोम के अंदर, कहाँ स्टोर होगा अभी, रैम में या रोम में, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जाम में आता है, ठीक है। उसके बाद है shut down your computer, computer को शट डाउन करना। To turn off your computer click on the start button, ठीक है। मैंने जो है स्टार्ट बटन पे क्लिक किया है ना, स्टार्ट बटन पे क्लिक किया। उसके बाद क्या करेंगे, then it lower right corner the start button, click on the shut down. भाई फिर जो है शट डाउन पे क्लिक कर दो। When you click shut down computer will ask to close all program. भाई सपोज जो है मैंने पीपीटी ओपन कर रखी है, ठीक है, और मैंने उसको क्लोज नहीं किया, मैंने क्रोम ओपन कर रखा है, मैंने क्लोज नहीं किया, और मैं जो है डायरेक्ट जो है सीपीयू को क्या करने लग गई, सॉरी जो कंप्यूटर है उसको शट डाउन करने लग गई। तो जब मैं शट डाउन करूंगी तो वो पूछेगा कि जितने भी प्रोग्राम है क्या हम उनको क्लोज कर दें। अगर आपने सारे क्लोज कर रखे हैं तो वो नहीं पूछेगा, लेकिन अगर क्लोज नहीं कर रखे तो वो पूछेगा कि क्या क्लोज कर दें। तो ये अगर आपको आपने सेव नहीं किया तो फटाक से जाके सेव करोगे और then जो है वो क्लोज करोगे, ठीक है। When you click shutdown, computer will ask to close all program you open and close them. ठीक है, अभी आएंगे भाई बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे जो आपको लगेगा कि भाई इंपॉर्टेंट है। अब कंप्यूटर रूम एडुकेटेड, देखो ये तो ये सारी चीज़ें बहुत बेसिक हैं, आपको पता होनी चाहिए भाई। जूते पहन के हम कंप्यूटर लैब में जाते थे तो शूज़ उतार के जाते थे, ये सारी चीज़ें हैं ना। तो open the door computer room slowly and enter it calm and quietly, है ना, बहुत आराम से जाना है। उसके बाद जो है कुछ खिंचातानी नहीं करनी, धक्का मुक्की नहीं करनी है ना, तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सब नहीं करना, ठीक है। तो ये सब आपको पता है अभी, ये बिल्कुल बेसिक है ना। अब क्वेश्चन आता है यहाँ से, ठीक है, अब क्वेश्चन आता है यहाँ से, क्योंकि हम बिल्कुल ही <laughs> थर्ड क्लास बिल्कुल वो नहीं कर रहे हैं, हम जो है मेन मेन चीज़ें कर रहे हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, इसको ध्यान से देखो। कंप्यूटर कीबोर्ड क्या है, एक लाइक अ टाइपराइटर है। कीबोर्ड क्या है आपका, एक टाइपराइटर के जैसा है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है। देखो वैसे मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपने पूरा कंप्यूटर पढ़ा हुआ है, क्योंकि हम सारी चीज़ें कई बार रिवाइज कर चुके हैं, ठीक है। तो आपने कंप्यूटर नेटवर्क में एक चीज़ पढ़ी होगी, हाफ डुप्लेक्स, फुल डुप्लेक्स और एक पढ़ा था आपने सिंप्लेक्स। ये मोड ऑफ ट्रांजिशन, ट्रांसमिशन पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे, ठीक है। अब आप मुझे ये बताओ, कई बार क्वेश्चन आता है जो कीबोर्ड है वो आपका क्या है, सिंप्लेक्स है, हाफ डुप्लेक्स है या फुल डुप्लेक्स है। आपका कमेंट, आपका जो है होमवर्क मान लो, कुछ भी मान लो, ये आपको जो है मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है। क्लियर है भाई? ओके, ये क्वेश्चन यहाँ से इसलिए जो जो क्वेश्चन बनता है, जो एग्जाम में डायरेक्ट आता है, वो मैं साथ के साथ बताते हुए चल रही हूँ, ताकि जो है आपको जो भी क्वेश्चन दिखाई देना आपको ऐसा ना लगे कि हमने पढ़ नहीं रखा, ठीक है। तो कीबोर्ड आपका किसके जैसे होता है, एक टाइपराइटर के जैसे है। कैसा है? टाइपराइटर के जैसे। टाइपराइटर में हम टाइप करते हैं ना, तो सेम हम कीबोर्ड में भी टाइप करते हैं। It is made of different type of keys. ये जो है अलग अलग कीज से बनता है। क्या बनता है? अलग अलग कीज से बनता है। These keys are small button on the keyboard. ये जो है एक आपका जो कीबोर्ड है, ये जो ये जो है कीबोर्ड है, है ना, इसमें जो इस तरीके से छोटे छोटे बटन बटन होते हैं, ठीक है, जिसमें आपकी फंक्शन की आ गई, ठीक है, अल्फाबेटिक की आ गई, न्यूमेरिक की आ गई। अब जो आपके क्वेश्चन आते हैं ना शॉर्टकट कीज में से, तो आपको यही यही यहीं से याद हो जाएगा कि फंक्शन के एफ वन एफ ट्वेल्व से लेके किसका क्या काम होता है, अल्फाबेटिक क्या है, न्यूमेरिकल क्या है, जो है आपकी स्पेशल कीज, ये सब आपको यहीं से याद हो जाएगा, ठीक है। These keys are small button on the keyboard. Alphabet on capital letter, uh, numbers, some special character are printed on the keys. भाई अल्फाबेट हैं कैपिटल में, ठीक है, और जो है आपके नंबर्स हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, print on the key. Whenever we press the key, whatever is written on the key will printed on the screen, ठीक है। अब देखो टाइप ऑफ कीज, कीज को आप चार पार्ट्स में डिवाइड करते हो। कीबोर्ड है ना, आज आज आपका यही काम है, कीबोर्ड को छान मारो कि कीबोर्ड में है क्या, बिल्कुल पोस्टमार्टम कर दो अपने कीबोर्ड का, है ना। तो वही हम आज कर रहे हैं। देखो टाइप ऑफ की, चार टाइप में जो है मैं की को डिवाइड करती हूँ। सबसे पहला आता है आपका अल्फा अल्फाबेट की, जिसमें आपके अल्फाबेटिक होते हैं ए से लेके जेड तक, ठीक है। फिर आती है आपकी न्यूमेरिक की, जिसमें जो है आपकी जीरो से लेके नाइन तक न्यूमेरिक की आती है, ठीक है। यहाँ पर आपका कैपिटल ए टू जेड आता है, ठीक है। फिर आती है आपकी फंक्शन की, जो कि एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक होती है, ठीक है। एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक होती है। पूछा जाता है स्पेल चेक के लिए क्या यूज करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि स्पेलिंग को चेक करने के लिए, स्पेल चेक के लिए जो है आप कौन सी की का यूज करते हो। भी कोई कोई कमेंट सेक्शन में बताएगा, बिल्कुल बताना बनता है, तो भी कमेंट सेक्शन में बता दो, ठीक है। अब जो ये तो आपके तीन की हैं जो कि अलग अलग हैं। अब जो है ये आपकी जो स्पेशल की है ना, इसमें आपकी काफ़ी सारी कीज आएंगी, ठीक है, जिसमें आपका टैब, कंट्रोल, साइन की, साइन में जैसे आपका एरो, ये ऊपर नीचे यहाँ यहाँ, है ना, देखिए कि नहीं देखिए, ठीक है। स्पेस बार, ये बड़ा सा जो स्पेस बार होता है, ठीक है, शिफ्ट हो गया, बैक स्पेस हो गया, हाँ, फिर आपकी ऑल्ट की हो गई, एंटर की हो गई, ये सब आपकी क्या है भाई, स्पेशल कीज हैं। क्या है, स्पेशल कीज। क्लियर है भाई? ये पूरा का पूरा मोस्ट, ये जो पूरा यहाँ पर किया हुआ है कीबोर्ड की पूरी छानबीन की हुई है, अच्छे से क्लियर हुई कि नहीं हुई, ठीक है। अभी और अच्छे से हो जाएगी, थोड़ा सा और देखते हैं इसके बारे में। अब देखो सब सम ऑफ इंपॉर्टेंट कीज, तो ए बी सी डी देखो इस तरीके से आपकी ए बी सी डी लिखी होती है, लिखी होती कि नहीं लिखी होती, सेम है, सेम है कि नहीं है, कीबोर्ड पे सेम होता है कि नहीं होता। आपके छब्बीस अल्फाबेट है, है कि नहीं। ए बी सी डी कितनी होती है भाई, कितनी होती है ए बी सी डी, छब्बीस, ठीक है। इस ए बी सी सी जेड से लेके alphabetic keys, These are 26 alphabet keys on the keyboard. Whenever we press these key, associated alphabet in small case in written with screen, ठीक है। इसके बाद आता है आपका न्यूमेरिक के, न्यूमेरिक की आपकी दस होती है, लेकिन जीरो से लेके नाइन तक, ठीक है। कीबोर्ड में इस तरीके से जो है लास्ट में जो है पीछे जो है कीबोर्ड पे बनी होती है, ठीक है। इसके बाद देखो स्पेशल की, अब स्पेशल की में जो है काफ़ी सारी जो है आपकी स्पेशल की होती है, लाइक कैप्स लॉक हो गई, एंटर की हो गई, ये सब क्या है, ये आपकी स्पेशल कीज हैं। कैप्स लॉक जब आप ऑन कर देते हो तो जब भी आप जो भी करेक्टर आप टाइप करते हो, एंटर करते हो कंप्यूटर से, तो वो कैपिटल लेटर में लिखना शुरू हो जाता है, ठीक है। जब आप कैप्स लॉक को ऑफ कर दोगे तो वो क्या ऑटोमेटिक किसमें कन्वर्ट होने लग जाएगा, स्मॉल में, ठीक है। यही काम होता है कि नहीं होता भी? जब हम इसको ऑन करेंगे तो बड़ी एबीसीडी लिखेगा, इसको ऑफ कर देंगे तो छोटी एबीसीडी लिखेगा, ठीक है। तो this key is used whenever we want to type the entire sentence, whole uh, word and letter in capitals. These keys key press in one, see the yellow light on the right corner of the keyboard where the caps lock is written on the button, ठीक है। तो ये मैं बता चुकी ये जो है इस तरीके से आपकी कैप्स लॉक की होती है। उसके बाद आती है आपकी एंटर की। एंटर की आप किस लिए यूज करते हो? तो एंटर की हम यूज करते हैं the key is use to finish a line, line को फिनिश करने के लिए, and move to next line on the page, मतलब पेज में नेक्स्ट लाइन को जो है मूव करवाने के लिए। Enter key is pressed after typing every command. There are two enter key on the keyboard. दो एंटर की होते हैं कीबोर्ड में, ठीक है। तो इस तरीके से इस तरीके से आपकी एंटर की होगी, होगी होती है कि नहीं होती, ठीक है। ध्यान से देखो भाई कीबोर्ड को, अपने आप याद आ जाएगा। उसके बाद आती है शिफ्ट की। तो शिफ्ट के साथ शिफ्ट के साथ हम कई सारी की, कई सारी शॉर्टकट की बनती है आपकी, बनती कि नहीं बनती, ठीक है। तो shift key is present on the both side of the keyboard, दोनों साइड जो है आपके कीबोर्ड में जो है शिफ्ट की प्रेजेंट होती है, इस साइड भी और जो है उस साइड भी, ठीक है। एक तो यहाँ पे, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे, और उस यहाँ पे कंट्रोल होता है, उसके सीधे ऊपर जो है आपकी शिफ्ट होती है। एक जो है इस साइड, जब ए बी सी डी खत्म हो जाती है तो इस साइड जो है आपका बैक स्पेस, जो सॉरी जो एंटर है, एंटर के जस्ट नीचे जो है आपकी क्या होती है, शिफ्ट की होती है, ठीक है। ओके, दोनों साइड होते हैं। Shift key is modifier key on a keyboard. तो देखो क्वेश्चन आता है मॉडिफायर की आपकी कौन कौन सी होती हैं, तो शिफ्ट की आपकी क्या है, एक मॉडिफायर की है। यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, एग्जाम में आए हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। Shift key is a modifier key keyboard used to uh, type capital letter and other alternate upper character. These are typically who shift keys on left and right side row on the home row, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपकी शिफ्ट होता है। उसके बाद आएगा आपका स्पेस बार। स्पेस बार जो है, this key is used to insert the space between, मतलब स्पेस बार क्या करती है, स्पेस, अब भी मैं कुछ लिख रही हूँ, जैसे मैंने लिखा ए बी सी, अब मैं स्पेस देना चाहती हूँ तो स्पेस मतलब अब मैं आगे कुछ लिखूंगी तो उनके बीच में स्पेस देना चाहती हूँ, तो मैं क्या करूंगी, स्पेस बार को एंटर करूंगी, तो स्पेस जो है ऑटोमेटिक स्पेस छोड़ के फिर जो है मैंने लिखा बी सी डी, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद है बैक स्पेस की। बैक स्पेस की जो है वो यूज की जाती है। क्वेश्चन आता है कि अगर आपको लेफ्ट करेक्टर को डिलीट करना है तो आप डिलीट की का यूज करोगे या बैक स्पेस का यूज करोगे। अगर आपको राइट करेक्टर को डिलीट करना है तो आप जो है डिलीट का यूज़ करोगे या बैक स्पेस का, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो की होती है वो यूज़ करती है insert the space, sorry delete करने के लिए एनी करेक्टर। लेकिन जो है लेफ्ट साइड देखो मैंने यहाँ पर है, यहाँ पे कोई मैंने ए लिखा, ठीक है, मुझे इसको जो है डिलीट करना है, तो मैं क्या यूज़ करूँगी, मैं क्या यूज़ करूँगी, बैक स्पेस का। बैक स्पेस का यूज़ करेंगे तो ये वाला कैरेक्टर जो है वो क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, ठीक है। Is use to delete any character before the current position, मतलब ये जो पोजीशन है ना उससे पहले वाले पोजीशन को डिलीट करने के लिए जो है मुझे क्या चाहिए, बैक स्पेस को डिलीट करना है, और राइट को करना है तो हम डिलीट का यूज़ करेंगे। ये चीज़ याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, छोटे छोटे पॉइंट हैं, लेकिन जो है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर लेफ्ट करेक्टर को डिलीट करना हो तो किसका यूज़ किया जाएगा, बैक स्पेस का। राइट करेक्टर को डिलीट करना हो तो किसका यूज़ किया जाएगा, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी एरो की। क्या आती है, एरो की। एरो की जो होती है वो मूव करवाती है लेफ्ट में, राइट में, टॉप में, बॉटम में, ठीक है। तो लेफ्ट राइट अप डाउन, ठीक है, लेफ्ट राइट अप डाउन, ठीक है। Identify the button of mouse. अब हम बात कर लेते हैं माउस की। ये तो आपके सारे क्या थे, कीबोर्ड के, ये कीबोर्ड था, है ना। अब हम बात कर रहे हैं आपके माउस के बारे में। I hope आपको काफ़ी कुछ क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो माउस में देखो, ये जो है आपका इस तरीके से माउस होता है, बीच में क्या होता है, एक व्हील होता है, देखो इस तरीके से यहाँ पे भी है। तो ये जो है ये क्या है, एक व्हील है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये आपका प्राइमरी लेफ्ट है और ये आपका जो है राइट है, यही होता है, सभी ने देखा है, ठीक है, दिखाने की वैसे जरूरत नहीं है, सभी को पता है। तो जो लेफ्ट, लेफ्ट माउस बटन होता है is use to point to any menu, menu किसी भी मेन्यू को पॉइंट करने के लिए, menu tool, icon, selection of text, face, surface and we can select multiple entities by the button, ठीक है। Wheel is use to scroll the page up and down. जो व्हील है, जैसे मुझे पेज को अभी अप करना है, है ना, मुझे इस तरीके से ऊपर जाना, तो मैं व्हील घुमा रही हूँ अप और डाउन करने के लिए, तो किसका यूज करते हैं, बीच का जो बटन है व्हील वाले उसको करते हैं, ठीक है। और राइट बटन हम राइट क्यों यूज करते हैं, right mouse button is use to invoke the shortcut key, है ना, मतलब शॉर्टकट की को इन्वॉक करने के लिए। तो ये था भाई आपका। अब, अब है आपका dos and don't computer lab की कंप्यूटर लैब में आपको क्या नहीं करना चाहिए। तो रिमूव your shoes, आपको शूज़ जो है उतारने चाहिए before entering the computer lab में एंटर करने से पहले शूज़ को उतारना चाहिए, वॉश करना चाहिए और अपने हाथों को सुखाना चाहिए, ड्राई करना चाहिए before touching the computer part. Computer part को टच करने से पहले हाथ जो है वो आपके गीले नहीं होने चाहिए, सूखे होने चाहिए, ठीक है। No food and drink is allowed in the computer lab. Computer lab में कुछ भी खाना जो है वो अलाउड नहीं है, ना ही पीना। Work well in computer lab. Do not change any computer setting. Computer की किसी सेटिंग को चेंज नहीं करना है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं भाई, ये अब इतना आपके एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि हमारा काम जो है TGT PGT के एग्जाम को क्लियर करना है, ना कि थर्ड क्लास में एक्सपर्ट बनना, ठीक है। अब ये जो है कुछ स्ट्रेंथ है और ये आपकी वीकनेस है, ठीक है। तो जो आपका कंप्यूटर है वो क्या होता है, फास्ट होता है, ह्यूमन बीइंग से क्या होता है, फास्ट होता है, बिल्कुल एक्यूरेट, आपको जो रिजल्ट है वो बिल्कुल सही देगा। स्टोर करता है लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को भी, बड़े बड़ी मूवीज को, बहुत सारी चीज़ें आप स्टोर कर पाते पाते हो, तो आपका large amount of data store होता है। रिलायबिलिटी है भाई, ठीक है, और वर्सेटिलिटी है। तो ये आपकी क्या है, स्ट्रेंथ है, यानी कि एडवांटेज है। अब, अब इसकी लिमिटेशन देखो, आईक्यू लेवल नहीं है अभी, इसके अंदर कुछ सोचने समझने की शक्ति नहीं है। क्या नहीं है, सोचने समझने की शक्ति। वर्क्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी, बिजली सिटी बिजली का काम है, can not think by itself, खुद से जो है वो सोच नहीं सकता, अनेबल टू टेक डिसीजन, कोई डिसीजन नहीं ले सकता है। जैसे आदमी जो है वो डिसीजन ले लेता है, वैसे ही जो ह्यूमन जो आपकी मशीन है वो डिसीजन नहीं लेती है, ठीक है। क्लियर है भाई? अब देखो क्वेश्चंस आ गए हैं, क्वेश्चंस आ गए हैं। तो भाई कंप्यूटर क्या है? Computer has dash part, monitor looks like a, monitor किसके जैसा होता है? Computer is an dash machine, कैसी मशीन है? In school computer is use to teach dash subject, ठीक है। वर्सेटाइल वर्से वर्सेटाइल का क्या मतलब होता है? ये पांच क्वेश्चन आपके फिल इन the blanks हैं। आप लोगों ने अगर ऊपर अच्छे से पढ़ा है ना तो आप इनका आंसर फटाक से दे सकते हो। अब ये हैं आपके ट्रू और फॉल्स। ये ट्रू और फॉल्स है, होमवर्क है, इसलिए बहुत ही ध्यान से देखो। पांच क्वेश्चन ये हैं और पांच क्वेश्चन ये हैं, तो दस क्वेश्चन आपके जो है पहले चैप्टर में हो गए। Computer can solve any mathematical problem, क्या कंप्यूटर कोई भी मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है? फॉल्स होगा या ट्रू होगा? फॉल्स होगा या ट्रू होगा? क्या कंप्यूटर क्या कंप्यूटर जो है मैथमेटिकल की सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है? ट्रू या false? Mouse is used for clicking, क्या माउस जो है वो आप क्लिक के लिए यूज करते हो? क्लिक के लिए यूज करते हो? ट्रू होगा या फॉल्स होगा? भाई मैं आंसर नहीं दे रही हूँ, आप दोगे, ठीक है। अब आपके जो आंसर्स हैं वो नेक्स्ट क्लास में मैं जो है वो डिस्कस करवाऊंगी, ठीक है। Monitor is used for displaying output, monitor के जो आउटपुट है हम उसको डिस्प्ले करते हैं, ठीक है। ट्रू होगा या फॉल्स होगा? Backspace is key use to insert character, जो बैकस्पेस की है, हमने बैकस्पेस की पढ़ी थी, क्या वो करेक्टर को इंसर्ट करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है, ट्रू या false? Computer is very slow machine, क्या कंप्यूटर जो है बहुत ही स्लो मशीन है? तो भाई कौन से ट्रू हैं कौन से फॉल्स हैं, अभी वीडियो को पॉज करो और आंसर करो, then जो है नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे। समझ में आ गया भाई? अगर फर्स्ट चैप्टर क्लियर है तो भाई यहीं से जो है कमेंट करके बता देना यस मैम क्लियर है, और अपने आंसर जो है वो एक ही कमेंट में बता देना, इसका ये आंसर है, इसका ये आंसर है, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट है हमारा फन विद पेंट ब्रश, यानी कि सेकंड चैप्टर हमारा स्टार्ट हो चुका है। देखो ज़्यादा टाइम नहीं लगाया हमने, फटाफट कर लिया। और यहाँ से जो है आपका इतना ज़्यादा कुछ एग्जाम में नहीं आता है, आप सभी को पता है पेंट ब्रश के बारे में। तो पेंट ब्रश हम यूज़ क्यों करते हैं भाई? किसी चीज़ को ड्राइंग करने के लिए, कलर करने के लिए, एडिट करने के लिए किसी पिक्चर को, ठीक है। Paint brush is like a digital sketch pad. जो पे, पेंट ब्रश है वो किसके जैसा होता है? डिजिटल स्केच स्केच पैड के जैसा, ठीक है। To make simple picture, simple pictures को बनाने के लिए। File created in paint brush are saved as a bitmap file, ठीक है। जो पेंट ब्रश की जो फाइल जो हम क्रिएट करते हैं पेंट ब्रश के अंदर, ये इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो फाइल जो हम क्रिएट करते हैं पेंट ब्रश से, उसको हम कहाँ पर सेव करते हैं, कौन सी फाइल में? बिटमैप फाइल में, ठीक है। और बिटमैप फाइल जो होती है वो आपकी रास्टर होती हैं या रैंडम होती हैं, ठीक है। Default file extension of bitmap file is, bitmap file bitmap file का जो एक्सटेंशन है वो क्या होता है? डॉट बी एम पी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए, बेसिक है लेकिन ये आपके आपके एग्जाम में भी आती हैं, ठीक है। तो step two open paint brush आप सभी को पता है कि क्लिक करेंगे और प्रोग्राम में जाएंगे, एसेसरीज में जाएंगे, आपको पेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सब आपका जो है पेंट का जो है इस तरीके से आपको विंडो मिलती है, जिसमें आप copy, cut, paste, select, crop, resize, rotate, brush, shape, line, colour, text वगैरह ये सब जो है आपको चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है।
ये आप ड्रॉ करते हो भाई, जैसे एप्पल ड्रॉ कर रखा है, ठीक है, तो ये बिल्कुल ही बच्चों वाले काम है, है ना, तो ये आपको पता ही है। और ब्रशेज आपको पता है कि इतनी सारी जो है ब्रशेज होती हैं, अलग अलग तरीके की होती हैं, ऐसा नहीं है कि एक तरीके की, बहुत सारी अलग अलग उसकी होती हैं, ठीक है। फिर ये आपका टेक्स्ट आ गया, अगर आपको कुछ इस तरीके से जो है आपको अगर टेक्स्ट ऐड करना है तो, ठीक है, इसलिए फास्ट फास्ट करवा रही हूँ क्योंकि ये इतना ज़्यादा वो नहीं है, ठीक है। मैग्नीफायर आप देख सकते हो, मैग्नीफायर जो है वो किस लिए यूज़ करते हैं, जूम करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर आपने देखा है ना, ये जूम आउट कर रखा है, ये जो है इस तरीके से जूम आउट कर रखा है, ठीक है। ये क्या है, जूम इन, ठीक है। तो ये क्या है, मैग्नीफायर को जूम इन कर दिया और ये मैग्नीफायर को जूम आउट कर दिया। तो इस दोनों में डिफरेंस समझ पा रहे होगे। देखो देखो यहाँ पे जूम आउट किया तो ये देखो इस तरीके से छोटा सा साइज है, और जूम इन किया तो इस तरीके से देखो कितना बड़ा हो गया। तो भाई दोनों में डिफरेंस क्या है, जूम इन में क्या हो गया, बड़ा हो गया ना, ठीक है। तो is use to see the picture object enlarged from, choose a magnifier the left click, left click करेंगे तो mouse button will zoom in, zoom कर देगा, ठीक है। और राइट क्लिक करेंगे तो जूम जो है वो आउट कर देगा पिक्चर को, ठीक है। ओके, अब ये क्वेश्चंस आ गए भाई। आपका सेकंड चैप्टर बस जो है इतना ही था, इससे ज़्यादा जो है इसके अंदर, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से इतना ज़्यादा नहीं आता तो इसलिए मैंने फटाफट करवा दिया, ठीक है। तो dash is use for filling the colour, भाई अगर आपको कुछ कलर फिल करना है तो आप किसका यूज़ करोगे, जस्ट अभी देखा था हमने, ठीक है, किसका यूज़ करते हैं भाई, किसका करते हैं बता देना, मैं रिप्लाई नहीं करूँगी क्योंकि ये आपका होमवर्क है भाई, और होमवर्क पे मैं बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रही। हाँ, जो बच्चे कमेंट करेंगे तो उनका गलत है सही है वो मैं सही करूँगी, ठीक है। And enlarge on reduce the picture, enlarge करने के लिए क्या यूज़ करते हो, ठीक है, और कम करने के लिए तो यहाँ पर भी बता देना। थर्ड देखो, dash is use to erase part of picture, क्या यूज करते हो, इरेज पार्ट ऑफ पिक्चर। और लास्ट है आपका is use like a paint spray, ये जो है पेंट स्प्रे के जैसा है। तो ये चारों के चारों क्वेश्चन भाई आंसर कर देना। पहले चैप्टर में दस क्वेश्चन थे, सेकंड वाले में चार क्वेश्चन है, ठीक है। इसी के साथ हमारा थर्ड जो है थर्ड चैप्टर आता है, यानी कि पेंट ब्रश के बारे में थोड़ा सा और ज़्यादा, ठीक है। Selection, rectangle selection, freeform selection, view menu, zoom in, zoom out, full screen, ठीक है। तो सिलेक्ट क्या होता है, देखो सिलेक्ट क्या होगा, the tool is use to select the particular part, मतलब ये वाला ये वाला पर्टिकुलर पार्ट को मैंने सिलेक्ट करना है, इस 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 विंडो में से मुझे पर्टिकुलर इस पार्ट को सिलेक्ट करना है, तो क्या है ये सिलेक्ट ही तो कर रहे हैं, ठीक है, विद डिफरेंट शेप, अलग अलग शेप से, कि भाई मुझे स्क्वायर में चाहिए, सर्कल में चाहिए, किस में चाहिए, ठीक है। तो सिलेक्शन की जो शेप्स हैं वो रेक्टेंगल रेक्टेंगल में हो सकता है, ठीक है, फ्री फ्रॉम सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। अब रेक्टेंगल में देखो ये जो है आपका इस तरीके से, ये आपने रेक्टेंगल में, ये देखो डोटेड दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, रेक्टेंगल सिलेक्शन में इस तरीके से आपने डोटेड जो है वो इसको सिलेक्ट किया। This tool is useful for selecting the whole और अ पार्ट ऑफ ऑब्जेक्ट और अ रेक्टेंगल फॉर्म। देखो ये जो इमेज है और इसमें आपको ये वाला जो ये वाला जो पार्ट है, ये डोटेड वाला पार्ट दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा, ठीक है। तो ये आपने जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया।
तो डैश रेक्टेंगल जो है वो अपीयर करता है, will appear around your selection with move, मतलब जो डैश के अंदर वाला जो है वो आपको क्या करेगा, वो सिलेक्ट करके दे देगा उतना पार्ट, ठीक है। With the move cursor replacing the cross hair one, you can press the cursor with down anywhere inside your selection and drag and to move it, drag while holding control key to make copy of it, ठीक है। इसके बाद है free from selection. Free from selection क्या होता है, ये तो हमने रेक्टेंगल सिलेक्शन देखा, अब देखो फ्री फ्रॉम क्या होता है। This tool is use to select an object on in irregular, मतलब किसी भी शेप में, इरेगुलर फॉर्म है ना। Free from select is also understood in colour colouring part of black and white images and vice versa, ठीक है। इस तरीके से देखो यहाँ से इस तरीके से रैंडमली, मतलब इरेगुलर वे में, कोई ऐसा कोई पर्टिकुलर ये नहीं कि भाई सर्कल ही होगा, बिल्कुल इस तरीके से प्रॉपर शेप ही होगी कि भाई रेक्टेंगल ही है, सर्कल ही है, ठीक है, किसी भी शेप में। अब ये भी इरेगुलर शेप ही है, कौन सी रेक्टेंगल की शेप है, है ना। Okay, select the free from select and tool any from pointer, point to the image to selected, click and drag on area which you want to select, जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हो, ठीक है। इसके बाद देखो व्यू मेन्यू, व्यू मेन्यू जो है कंटेन करता है option zoom in, zoom out, hundred percent ruler and full screen. तो ये व्यू मेन्यू में ये सारी चीजें होती है। क्या क्या होता है, जूम इन होता है, जूम आउट होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, रूलर होता है, फुल स्क्रीन होती है, ठीक है। तो zoom in this option is use to view image enlarge, मतलब बड़े मोड में जो है आपको इमेज दिख जाती है। जस्ट, जस्ट अभी हमने पीछे देखा था, it represent the closer view to the of a image, मतलब क्लोजर मतलब बहुत पास से ऐसा लग रहा है कि हम इमेज को देख रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे देखो ये बड़ा दिखा दिया आपको। इसके बाद है आपका फुल स्क्रीन। अब ये देखो, ठीक है, फुल स्क्रीन में क्या आपको फुल इस तरीके से, तो this option is use to see the full view of the screen. You can also use full screen option by pressing F eleven. सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है ना इस, इस चैप्टर का वो यही है कि भाई अगर आपको स्क्रीन को फुल करना है तो आप क्या यूज करोगे, कौन सी शॉर्टकट यूज करोगे भाई, एफ इलेवन का यूज करोगे। किसका यूज करोगे, एफ इलेवन का। कई बार एग्जाम में आया है, कोई भी एग्जाम हो, ठीक है। तो भाई अगर आपको स्क्रीन को बड़ा करना है, प्रेस वो पूरा देखना है तो किस, किसका यूज करते हैं, एफ इलेवन का, ठीक है। Only image will be displayed without any tools. You can return back to original screen by clicking anywhere on the screen. ठीक है, क्लियर है भाई। लेट्स ये देखो भाई, अब यहाँ से ये खत्म हो गया है, ठीक है। अब हम हमारा नेक्स्ट जो है चैप्टर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं डेस्कटॉप। यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन आएंगे तो भाई ये आप अच्छे से कर लेना, ठीक है। देखो डेस्कटॉप क्या होता है, डेस्कटॉप तो आप सभी ने देखा है। डेस्कटॉप क्या है, एक प्राइमरी यूजर इंटरफेस है कंप्यूटर का। क्या है, प्राइमरी मतलब मेन है, इसके बिना काम नहीं चल सकता। When we boot up a computer the desktop is displays once the startup process is completed. जब हम बूट अप करते हैं तो डेस्कटॉप जो है वो डिस्प्ले करता है कि जो आपका स्टार्टअप है वो जो, जो स्टार्टअप प्रोसेस है वो क्या हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। Desktop is an area और window on a computer screen it with small picture ठीक है, मतलब इस तरीके से आपको जो है छोटे छोटे आइकन्स दिखाई देते हैं हर किसी के। Are arrange like an object on the top desk, ठीक है। देखो भाई इस तरीके से आप सभी को पता है, मुझे पता है आप सभी को ये सारी चीज़ें आती है, लेकिन एक बार जो है रिकॉल हो जाएंगे आपके माइंड में। कुछ जो नहीं पता, जो नया सुन रहे हो वो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है, और अगर आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है तो वो भी और भी अच्छा है कि आपकी रिवीजन हो रही है, ठीक है। ये छोड़ के क्लास को मत छोड़ो कि इतना बेसिक तो हमें आता है, ठीक है। इस बेसिक्स में से भी कुछ ऐसा होगा जो आपको नहीं पता, ठीक है। It include the desktop background on wallpaper, ठीक है, आप वॉलपेपर कुछ भी लगा सकते हो। Icon of file folder we have many we have saved on desktop. In window desktop include a task bar which is located at platform of screen by default. Therefore it, it may be helpful to store commonly used file, folder and application shortcut on your desktop, ठीक है। ये देखो भैया आपका जो है स्टार्ट बटन है, ये आपकी टास्क बार है। देखो ये जो नीचे वाली है ये आपकी क्या है, टास्क बार है, ठीक है। और ये जो है ये आपके क्या है, आइकन्स है, और ये आपके क्या है, शॉर्टकट्स हैं, ठीक है। शॉर्टकट्स आप स्टोर करवा देते हो ना उसके ऊपर। उसके बाद है डिस्प्ले प्रॉपर्टीज, किस तरीके से आप डिस्प्ले करवाते हो। Display property to change desktop background और वॉलपेपर इन पर्सनलाइजेशन सेटिंग, ठीक है। Right click on empty space on desktop and click personalize, ठीक है। तो आप अपनी तरीके से जो है प्रॉपर्टीज कर सकते हो। तो click on desktop background link at the bottom of the window, ठीक है। ये आपका डेस्कटॉप बैकग्राउंड है इस तरीके से। ये सब तो आपने किया हुआ है, सब बैकग्राउंड वगैरह चेंज करते हैं, किया होगा, पता होगा, है ना। इसके बाद है select a picture location, particular location से आप किसी उसको क्या कर रहे हो, पिक्चर को जो है सिलेक्ट करवा पा रहे हो। तो क्लिक ड्रॉप डाउन एरो, ठीक है, drop down arrow menu to select the list of available picture folder location और click on browser button, navigate the picture folder location, ठीक है। अब नोट क्या है, to another regional wallpaper see the yellow tip box at the top of the tutorial to remove the folder from the picture location, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको पता है, इनको करने का इतना वो है नहीं, ठीक है। तो ये सब आपको पता है कि कैसे कैसे करते हैं। Identify icon on desktop, desktop पे आइकन जो है हम किस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है ये यहाँ पर, ठीक है। तो An icon is a small graphic representation of a program or a file that when clicked on will run or open, ठीक है। जो आइकन है वो क्या है, एक स्मॉल ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन है किसी प्रोग्राम की और फाइल की, जो हम क्लिक करते हैं will run be open, ठीक है। Icon are used with graphical user interface. Icon जो है वो क्या यूज करते हैं, GUI को यूज करते हैं। किसको यूज करते हैं, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस को, ठीक है। Operating system such as Microsoft Window and Apple Mac, ठीक है। तो अलग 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 चीज़ों का, जैसे रिसाइकिल बिन का अलग आइकन है, आपका जो है मेन जो सिस्टम लाइक आपका जो पीसी जो होता है उसका अलग आइकन है, है ना, सबका जो है अलग अलग आइकन होता है, लाइक म्यूजिक का अलग आइकन है, तो वो क्या है, वो सारे के सारे जीयूआई है ना, ये हम यूज करते हैं आइकन। उसके बाद है when you double click on open an icon, आप क्या करते हो आइकन को जो है ओपन करने के लिए क्या यूज करते हो, डबल क्लिक का। एसोसिएटेड फाइल और program will be open from for the example if you double click on my computer icon, ठीक है, तो आपको जो है सी डी ये सारी जो है आपको ओपन हो जाएंगी, ठीक है। Double clicking file open with that document associated program, ठीक है। फिर start button and task task bar, तो start menu is use to open program and folder, search the things your computer and turn on your computer, ठीक है। ये आपकी जो है वो क्या है, टास्क बार, ये आपकी क्या है भाई, टास्क बार है। Task bar is horizontal bar located at the bottom of the screen where running program are shown when minimized represented by icon, ठीक है। तो टास्क बार क्या है, हॉरिजॉन्टल बार है। क्या है भाई, ये जो टास्क बार है ना, ये जो है सबसे नीचे जो होती है, ठीक है, ये आपकी क्या है, एक हॉरिजॉन्टल बार है जो लोकेट करती है बिल्कुल बॉटम, स्क्रीन के बिल्कुल बॉटम में जो है वो लोकेट करती है। रनिंग प्रोग्राम जब आप इसको मिनिमाइज वगैरह, जब आप आइकन को मिनिमाइज करते हो तो वो टास्क बार में ही आके जो है वो मिनिमाइज हो जाते हैं। My computer is icon picto pictogram displayed on a computer screen in order to help user navigate to a computer system, ठीक है। इसके बाद है माई कंप्यूटर विंडो स्क्रीन। तो माई कंप्यूटर पे जो है आपका my that available resource of your PC, like आपका रिसाइकिल बिन का जो है इस तरीके से साइन है, आप समझ जाओगे कि क्या है आपका रिसाइकिल बिन है, ठीक है। इसके बाद है आपके इनपुट और output devices. Input output devices क्या होते हैं, जिससे आप इनपुट देते हो वो आपके इनपुट हैं, जिससे आपका आउटपुट मिलते हैं वो आपके आउटपुट हैं। लाइक कीबोर्ड से आप इनपुट देते हो तो इनपुट डिवाइस है। आ, उसके बाद जो है आपका लाइट पेन हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका टच स्क्रीन हो गया, ये सब आपके क्या है, ये आपके क्या है, इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। तो आउटपुट क्या होते हैं, जिससे आप आउटपुट लेते हो, ठीक है। तो मॉनिटर हो गया, स्पीकर हो गया, प्रिंटर हो गया, ये सब आपके क्या है, आउटपुट डिवाइसेस। अब देखो प्रोसेसिंग, यहाँ से ये जो मेन है ना, ये देखो अब यहीं से क्वेश्चन आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो कंप्यूटर क्या है, एक मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन लेता है, दे, मतलब प्रोसेस करता है और आउटपुट आपको दे देता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो भाई, ये आपने इनपुट दिया और तीन चीज़ें ये जो मेन होती है ना, यहाँ पर भाई प्रोसेसिंग के अंदर, यानी कि सीपीयू के अंदर ये तीन चीज़ें मेन होती हैं। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर क्या क्या होता है, एएलयू होता है, कंट्रोल यूनिट होती है और रजिस्टर होते हैं, जिसको आप मेमोरी यूनिट भी कहते हो, ठीक है। तो क्वेश्चन कई बार आया है भाई, सीपीयू के अंदर कौन सी तीन मेन चीजें हैं, तो कौन कौन सी होंगी, कंट्रोल यूनिट होती है, सीपीयू मेमोरी यूनिट होती है और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होती है, ठीक है। मेमोरी यूनिट ना दिखे रजिस्टर दिख जाए तो वो भी सही है, ठीक है। तो सीपीयू जो है वो आपका ब्रेन होता है किसका, कंप्यूटर का। तो कंट्रोल यूनिट क्या होती है, component of computer central processing unit which direct operation on of the process. वो क्या करती है, डायरेक्ट ऑपरेशन करती है किस पे, प्रोसेसर के ऊपर। It control communication and coordination between input and output devices. It read and interpret instruction and determines the sequence of processing the data. It direct the operation of the other unit by providing timing and control signal. ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये जो है ना ये टाइमिंग एंड कंट्रोल सिग्नल और इसकी जो डेफिनेशन है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। जो ये डायरेक्ट है वो ऑपरेशन करती है unit of by providing timing and control signal. All computer process are managed by C U, ठीक है, जितने भी कंप्यूटर के रिसोर्सेज है वो मैनेज किए जाते हैं किससे, कंट्रोल यूनिट के द्वारा। It direct the follow of data between the central processing unit, ठीक है। इसके बाद है मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट क्या काम आती है, जो भी आपका डेटा आपने इनपुट दिया है वो कुछ टाइम के लिए जो है वो स्टोर होता है, तो उसके लिए डेटा को स्टोर कराने के लिए मेमोरी हमें चाहिए। तो when a program is fed into the input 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 unit, the information is translated into machine language and stored in the main memory, ठीक है। अब ये तो आप सभी को पता है कि भाई जो यूजर है वो हाई लेवल में डेटा देता है, लाइक जो ह्यूमन बींग जो हम जो हम पढ़ते हैं लाइक 1 2 3 A B C D इस फॉर्म में डेटा देता है। लेकिन क्या कंप्यूटर को इसी फॉर्म में डेटा समझ में आता है? नहीं आता। उसको वो किसमें कन्वर्ट करता है? मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। करता है कि नहीं करता? तो भाई जब इस डेटा को चेंज करने के लिए जब हमें चाहिए तो हम कुछ ना कुछ बीच में हमें इंटरमीडिएट चाहिए जहाँ पर डेटा को हम स्टोर करवा सकें, ठीक है। तो वो किसका काम होता है? मेमोरी यूनिट का, ठीक है। तो जब हम ट्रांसलेट करते हैं मशीन लैंग्वेज में तो stored in the main memory and instruction of the control unit. वह और इंस्ट्रक्शन कहाँ चली जाती है? कंट्रोल यूनिट के पास। When the instruction is given to the computer by user to execute the program, the control unit instruct the memory unit to supply the data and information to the ALU processing. समझ में आया भाई क्यों हम जो है हमें मेमोरी की जरूरत पड़ती है? ओके, आगे देखो अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। तो अर्थमेटिक में प्लस माइनस करना हो, लेस देन ग्रेटर देन करना हो, एंड और करना हो, बिटवाइज करना हो, ये सारे ऑपरेशन हम परफॉर्म करते हैं कहाँ पर? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के अंदर, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन आ गए हैं भाई, ये देखो माउस क्या है? माउस इज माउस क्या है आपका? आउटपुट डिवाइस है या इनपुट डिवाइस है? CPU can do dash and dash, CPU क्या करता है, ठीक है। Printer can give the output on, कहाँ पर देता है आउटपुट, ठीक है। The most common character input devices is, कौन सा है अभी मोस्ट कॉमन करेक्टर आपका इनपुट डिवाइस में, कीबोर्ड या माउस, कौन सा होगा? Dash is a dustbin of your computer, कौन सा जो है आपका डस्टबिन है कंप्यूटर के अंदर, क्या बोलेंगे उसको, डस्टबिन को क्या कहते हैं कंप्यूटर के अंदर? पांच क्वेश्चन है और पांच के पांच भाई आंसर कर देना, ठीक है। इसके बाद मैचअप करना है। मॉनिटर क्या होता है? मॉनिटर क्या है आपका? आउटपुट डिवाइस है क्या है, ठीक है। रिसाइकिल बिन आपका क्या है? रिसाइकिल बिन को क्या कहते हो? सीपीयू क्या है? टास्क बार क्या है आपकी? प्रिंटर क्या है, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। इसके बाद देखो भाई यूनिट फाइव यानी कि एमएस वर्ड आपका स्टार्ट हो गया है, दो तीन चैप्टर और रह गए हैं, फटाफट देख लेते हैं। ज़्यादा देखो एक घंटे में आपका पूरा का पूरा थर्ड क्लास की बुक खत्म हो गई, तो आप देख सकते हो भाई कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और आपने अगर ये पढ़ लिया तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें भी क्लियर कट होंगी, है ना, ऐसा नहीं है। अब देखो एम एस वर्ड क्या है, तो एम एस वर्ड सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है। क्या है? एप्लीकेशन प्रोग्राम है। Word word processor process word paragraph page entire papers, ठीक है। तो इसमें क्या होते हैं? पेजेस होते हैं। The first word processor were basically computerised typewriter which did little more than place character on screen which could then be printed by a printer.
Modern one word processing program include feature to customize the style of text. भी टेक्स्ट को कस्टमाइज करने के लिए, चेंज द पेज फॉर्मेटिंग, है ना, पेज फॉर्मेटिंग को चेंज करने के लिए। अब पेज फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग में क्या आता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। Able to add header and footer, तो मुझे हेडर और फुटर को ऐड करना है तो भी हम क्या यूज करते हैं, और पेज नंबर, ठीक है। Some example of word processing program like Microsoft Word, Word Perfect, Apple Work and Open Office dot O R G. ये सब आपके क्या हैं, कुछ एग्जाम्पल हैं वर्ड प्रोसेसर प्रोग्रामर के, ठीक है। इसके बाद आता है आपका introduction to M S Word. तो एम एस वर्ड पढ़ने वाले हैं। तो एम एस वर्ड जो है वो एक प्रोग्राम होता है जो हम यूज करते हैं, use for typing text, text को, ठीक है। तो M S Word is a part of M S Office. तो एम एस वर्ड किसका पार्ट होता है, एम एस ऑफिस का, और एम एस ऑफिस हमारे सिलेबस में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता है। और ये वाली चीज़ें आपको क्लियर हो गई ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है कॉन्फिडेंस आ जाएगा कंप्यूटर के अंदर, ठीक है। तो package which consist with M S Excel, तो एम एस एक्सेल होता है, एम एस पावर पॉइंट होता है और एम एस वर्ड होता है। ये तीनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके एग्जाम में आती हैं, ठीक है। तो भाई what can we do uh, with the text in MS Word? You can change writing style. आप अपने writing style को change कर सकते हो, size को change कर सकते हो, color को जो है color of text को change कर सकते हो। Text can be highlighted by bold. भी जो text आपका uh, highlighted है आप उसको bold कर सकते हो, italic कर सकते हो, underline कर सकते हो। Spelling and grammar are checked and converted automatically in MS Word, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली जो है वो कन्वर्ट हो जाती है। उसके बाद है creating document. In Word we create document by typing the text. The text we type displayed on the screen. भाई आप जो भी जो भी टाइप कर रहे हो वो आपको जो है स्क्रीन पे दिखाई देता है। When the text reaches end of a line, Word automatically move, press the space bar to give space between words. भाई अगर आपको वर्ड्स के बीच में स्पेस देना है तो आप किसका यूज करोगे, स्पेस बार को क्लिक करोगे, तो आपको पता है, है ना। तो फॉर अगर न्यू लाइन करनी है तो एंटर की का यूज करेंगे, जस्ट अभी हम जो है फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था। If you want to delete a word और लाइन, अगर आपको जो है कुछ किसी लाइन को वर्ड डिलीट करना है, किसी वर्ड को डिलीट करना है पर्टिकुलर, तो या तो आप बैक स्पेस का यूज करोगे या फिर आप डिलीट की का यूज करोगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से। ये देखो भाई, ये आपका जो है एम एस वर्ड है, ये 2010 है भाई। तो ये जो ऊपर वाली चीजें हैं ना, ये बिल्कुल अच्छे से याद कर लो कि क्या क्या है। देखो फाइल होता है, एक होम बटन होता है, एक इंसर्ट बटन होता है, पेज लेआउट होता है, रेफरेंस होता है, मेलिंग होता है, रिव्यू होता है, व्यू होता है और एड इन होता है, ठीक है। क्या क्या होता है, फाइल होता है, होम होता है, insert, page layout, reference, mailing, review और व्यू, ठीक है। तो भाई देखो ये आपका फाइल टैब हो गया, ये आपकी जो है ये ऊपर जो है ये आपकी क्या है, क्विक एसेस टूल बार है, ठीक है, क्विकली आप असेस कर सको। ये आपका टाइटल बार है, ये आपकी कौन सी है, टाइटल बार। और ये बाय डिफॉल्ट जो है वो किससे सेव होता है, बाय डिफॉल्ट किससे सेव होता है, डॉक्यूमेंट वन से। बाय डिफॉल्ट किससे सेव होता है, डॉक्यूमेंट वन से, ठीक है। और ये जो है ये आपकी क्या है, रूलर, क्या है, रूलर, ठीक है। और ये आपका क्या है, क्वेश्चन मार्क वाला, ये आपका हेल्प है, ठीक है। और ये आपका क्या होता है, कर्सर होता है, ठीक है। और यहाँ पर ये आपका क्या है, डायलॉग बॉक्स है, ठीक है। क्लियर है भाई।
ये आपका जो है ये नीचे वाली आपकी क्या है, स्टेटस बार है, ये आपका डॉक्यूमेंट एरिया है जो भी आपको लिखना है, ये आपके व्यू बटन है, ठीक है, और ये आपका जो है जूम कंट्रोल है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर क्वेश्चन आए कि मिनिमम जूम जो है वो एम एस वर्ड में कितना होता है, मिनिमम जूम की अगर बात की जाए एम एस वर्ड में तो टेन परसेंट होता है, और मैक्सिमम जूम अगर बात करें तो फाइव हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है। तो मिनिमम जूम जो है वो दस परसेंट होगा, मैक्सिमम जो है वो पाँच सौ परसेंट होता है, ठीक है। Select the text. Select means choosing the text to the formatted. Just bring the cursor in the beginning of the text we want to select. Press left button, mouse button, drag the mouse till the end, ठीक है। तो ये इस तरीके से कॉपिंग एंड मूविंग, अगर मुझे कुछ कट करना है, कॉपी करना है, तो आपको ये पता है कि कंट्रोल प्लस सी से जो है हम क्या करते हैं, कॉपी करते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्लस वी से पेस्ट करते हैं, कंट्रोल प्लस एक्स से क्या करते हैं, कट करते हैं, यही होता है, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस वी से कॉपी पेस्ट करेंगे, कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करेंगे, कंट्रोल प्लस एस से जो है वो कट करते हैं। तीनों शॉर्टकट की हैं भाई, याद होनी चाहिए आपको, वैसे तो ये पता होगा सभी को, है ना। डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए आपका जो है इस तरीके से आप एम एस वर्ड को क्लोज कर सकते हो, यहाँ पे क्लोज करके, ठीक है। एग्जिट कर दिया आपने, यहाँ से भी आप एग्जिट कर सकते हो अगर आपको बिल्कुल बाहर जाना है तो, ठीक है। बस अब यहाँ से जो है आपका खत्म हो गया है। अब ये क्वेश्चंस हैं भाई, फिल इन द ब्लैंक्स हैं। देखो, when you start a word a new blank, अगर आपको जो है, अगर आपको कुछ स्टार्ट करना है, न्यू ब्लैंक करना है, तो आप किसका यूज करोगे, dash appear on the screen, क्या होगा, the text can be copy by using, किस कौन सी की से आप कॉपी कर सकते हो। जस्ट अभी मैंने आपको शॉर्टकट की बताई, bold italic underline button are placed under the dash tab, कौन से टैब में होते हैं, बोल्ड करना, इटैलिक करना, अंडरलाइन करना, ये कौन से टैब के अंदर होते हैं। Dash is located below the title bar, title bar के जो में जो है वो क्या लोकेटेड होता है। Formatting tool bar is contain dash, क्या कंटेन करती है। तो ये पांचों क्वेश्चन के आंसर कर देना, अगर ये आंसर कर दिए तो समझ लो कि आपका पूरा का पूरा एम एस वर्ड जितना हमने अभी पढ़ा है वो आपका सारा क्लियर है, ठीक है। बेसिक चीजें हैं लेकिन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा, थोड़ा सा एम एस वर्ड के बारे में और जानते हैं। तो देखो यहाँ पर जो है फॉर्मेटिंग टूल बार आ जाएगी, फॉन्ट, इटैलिक, न्यूमेरिक, बुलेट, ये सब आ जाएगा, ठीक है। तो फॉर्मेटिंग टेक्स्ट आपके क्या होते हैं, फॉर्मेट करना है टेक्स्ट को थोड़ा और अच्छा बनाने के लिए, भाई फॉन्ट के फॉन्ट जो है टेक्स्ट है उस पर थोड़ा और अच्छे से डिजाइन करने के लिए फॉन्ट जो है font size, underline style, bold, italic, ETC, ठीक है। तो type the text, select the portion of the text using the selection procedure, ठीक है। तो using bold, italic and underline options. तो ये बोल्ड का आपका पता ही है, बी बी से आप क्या करते हो, बोल्ड करवाते हो, है ना। इटैलिक आई से करते हैं, ठीक है। अंडरलाइन जो है वो you button होता है आपका। सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट क्या होती है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। सुपरस्क्रिप्ट होती है आपकी लाइक ऊपर, जैसे ये ये वाला एग्जाम्पल, ये वाला एग्जाम्पल है आपका सुपरस्क्रिप्ट का कि जो पावर है वो ऊपर लग जाए, जैसे यहाँ पर पावर ऊपर लगी हुई है। और सबस्क्रिप्ट होती है कि जैसे एच टू ओ, पावर जो है वो नीचे लग जाए, तो ये आपकी सबस्क्रिप्ट होगी और ये आपकी जो है वो सुपरस्क्रिप्ट होगी। क्लियर है भाई?
और इनका, इनकी भी शॉर्टकट की होती है, कोई बच्चा बताएगा कि क्या होता है? Control plus shift plus equal to plus किसकी होगी, कंट्रोल प्लस इक्वल टू किसका होता है, सबस्क्रिप्ट का होगा, सुपरस्क्रिप्ट का होगा। तो दोनों की मैंने बता दी है, लेकिन ये नहीं बताया कि दोनों में से कौन सी किस किस की है, ठीक है। तो ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना, control plus equal to subscript होता है या फिर सुपरस्क्रिप्ट होता है, control plus shift plus equal to या फिर प्लस, ठीक है, दोनों लगा सकते हो। तो ये सुपरस्क्रिप्ट होगा या सबस्क्रिप्ट होगा, कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। नेक्स्ट है आपका created bulleted and number list, ठीक है। बुलेट वगैरह आपने देखी है इस तरीके से, जो ये, ये क्या है आपकी, अगर कुछ नहीं लगाना तो नन, अदरवाइज आप इस सर्कल में ये वाला, ये वाला स्क्वायर में, ये फिर जो है ये, फिर ये वाला, ये आपकी क्या है, बुलेट्स हैं, ठीक है। ये आपकी क्या है, नंबरिंग है। इस तरीके से जो है आप कर सकते हो, ठीक है। अब ये वाला जो है क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन आपका जो है आया हुआ था DSSSB TGT के एग्जाम में, DSSSB TGT के एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था कि भाई जस्टिफाई करने के लिए जो है शॉर्टकट की कौन सी होगी, तो कंट्रोल प्लस जी। तो ये क्वेश्चन आया हुआ था भाई, आप देख सकते हो भी, अगर आपने इस तरीके से पढ़ा हुआ है तो आप आराम से आंसर कर सकते हो, आराम से हर चीज़ का। तो लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए कंट्रोल प्लस यूज एल का यूज़ करोगे, सेंटर के लिए कंट्रोल प्लस ई का यूज़ करोगे, राइट के लिए जो है वो आप कंट्रोल प्लस आर का करोगे, और जस्टिफाई के लिए कंट्रोल प्लस जे का यूज करोगे। बस ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये अलाइनमेंट है आपके सारे, लेफ्ट सेंटर जो है राइट जस्टिफाई है ना, तो ये सब देखो, ये, ये चार, ये इस तरीके से जस्टिफाई, ये आपका लेफ्ट हो गया, ये आपका जो है सेंटर हो गया, ये आपका जो है राइट हो गया, ये आपका क्या हो गया भाई, जस्टिफाई हो गया, ठीक है, क्लियर है। चेंज केसेस, तो चेंज केसेस में जो है lower case, upper case, capitalise each word, मतलब पहला वर्ड जो है सबका बराबर हो जाए, टो, टोगल केस। तो ये जो है इस तरीके से, ये कहाँ पर होते हैं, यहाँ पर। तो sentence lower case upper case. तो choosing case, case any command to home tab allow to change the case character in text without having a written type, retype them, ठीक है। Change all selected text to upper case, lower case और अदर कॉमन कैपिटलाइज, ठीक है। ये आपका जो है अपर केस आ गए सारे बड़े बड़े, ठीक है। ये आपका कैपिटल मतलब पहला वर्ड जो है वो आपका बड़ा आ जाएगा, बाकी सारे छोटे, ठीक है। Inserting the special character with symbols, भाई स्पेशल करेक्टर आप इंसर्ट करवा रहे हो तो insert symbols that are not on your keyboard such as copyright symbol, ठीक है, trademark symbol, paragraph mark and Unicode character. तो word art insert the decorative text in your computer. अब देखो पेज ब्रेक, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी आपका जो है DSSSB TGT में आया था, ये क्वेश्चन भी आपका DSSSB sorry PGT के अंदर आया था ये क्वेश्चन ना, पीजीटी जो आपका पीजीटी का एग्जाम हुआ था कि अगर आपको पेज को ब्रेक करना है तो आप कौन सा शॉर्टकट यूज करोगे, तो कंट्रोल प्लस रिटर्न का यूज करते हैं, ठीक है। Page break start the next page at the current position that is use for control plus return, ये पीजीटी के एग्जाम में आया था। तो आप देख सकते हो कि हर चीज जो है वो कंसीडर की जाती है, ठीक है।
तो पेज ब्रेक के लिए कंट्रोल प्लस रिटर्न का किसका यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस रिटर्न का। साथ के साथ बोलते चलो भाई, याद हो जाएगा। अब देखो clip art, insert the clip art into the document including drawing, movie, sound, stock, photograph, illustrate the specific concept, ठीक है। Image group on the insert tab, content place holder, ये सब आपका इतना वो है नहीं, ठीक है, क्योंकि हमें तो मेन मेन चीज़ें करनी है। डेट एंड टाइम, ये सब जो है आपका कहाँ पर होता है, वर्ड के अंदर, ठीक है। टेक्स्ट जो है वो प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट बॉक्स होगा, जो भी आपको चूज करना है वो आप चूज कर सकते हो, ठीक है। अब देखो लास्ट लास्ट चैप्टर है हमारा, ठीक है, लास्ट चैप्टर है इंटरनेट। इंटरनेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और देखो थर्ड क्लास में ही आ गया है, यानी कि हर कोई जो है सभी जो है एडवांस बनाने पे चले हुए हैं। अब आप देखो थर्ड क्लास में इतना सब कुछ आपने देखने को मिल गया। अगर थर्ड क्लास की बुक में से अगर आपको एक दो क्वेश्चन पीजीटी लेवल पे भी मिल सकता है तो आप देख सकते हो कि थर्ड क्लास की बुक जो है वो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो आप पहले पढ़े हो, मतलब अभी आपने पढ़ा है और काफ़ी सारी चीज़ें आपकी रिवीजन हुई है जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ओके, अब देखो इंटरनेट क्या होता है। Internet is a world wide network of your computer. देखो भैया, अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो। आ, बहुत मेहनत से बहुत मैंने नोट्स बनाए एक तरीके से, ये नहीं कि पूरी की पूरी ऐसे मैंने आपको बुक पढ़ा दी, नोट्स बनाए हैं NCERT की, मतलब पूरी KVS की बुक के, जिससे जो है आपको अच्छे से चीज़ें क्लियर आउट हो सकें, है ना। और अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो। अगर आपको ये हमारी पहली क्लास थी, देखो पहली क्लास थी, और जितना आप लोगों का प्यार मिलेगा उतना ज़्यादा जो है आगे इन क्लासेस को बनाने में और ज़्यादा मन लगेगा, है ना। भाई पूरी की पूरी बुक को एक दिन में पढ़ाना है, वो भी एक घंटे के अंदर, बहुत ही बड़ी बात है, है ना। तो कमेंट करके बता देना कि भाई अगर आपको अच्छा लगा है तो भी बता देना कि ये कोर्स जो है वो काफ़ी अच्छा है, बेनिफिट है भाई थर्ड क्लास से, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि अरे यार ये तो हमें आता ही है, हम क्यों पढ़ रहे हैं ये चीज़ें, तो भी आप मुझे बता सकते हो ताकि हम भाई थोड़ा और ऊपर वाला लेवल पढ़ ले। कोई ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल थर्ड से ही पढ़े, है ना। तो आप आपको जैसे ठीक लगे वैसे बता देना, फिर आगे आगे वाली क्लास हम उसी के अकॉर्डिंग जो है वो करेंगे, ठीक है। अदरवाइज हम नाइन्थ से पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, जैसा आपको ठीक लगे वैसा मुझे बता देना। अब देखो इंटरनेट क्या होता है। इंटरनेट जो है वो एक world wide network of computer है। इंटरनेट क्या है? World wide network of computer which allow sharing of information. क्या करता है? अलाउ करता है sharing of information. In this network the computer are connected through cables और एनी अदर डिवाइसेस, ठीक है। ये क्या कर रहा है? In this network the computer are connected through cable और any other devices. The internet connect millions of computer around the world. Computer जो है, जो इंटरनेट है वो कनेक्ट करता है मिलियंस ऑफ कंप्यूटर को, मिलियंस ऑफ कंप्यूटर को around the world. The internet is a global network और वर्ल्ड वाइड नेटवर्क। इसलिए जो है इंटरनेट को हम क्या कहते हैं? ग्लोबल नेटवर्क कहते हैं और वर्ल्ड वाइड नेटवर्क कहते हैं, ठीक है।
इंटरनेट की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी भाई? सभी को पता है, कम्युनिकेशन के लिए मेन तो सब कम्युनिकेशन है भाई। ये देखो देखो अब मैं यहाँ पर बैठी हूँ, ठीक है, और मैं मुझे जो है अपने ही स्टेट में किसी, जैसे मैं हरियाणा से बिलोंग करती हूँ, तो भाई हरियाणा से मुझे अगर भाई कहीं और जैसे केरल में मुझे बात करनी है तो इंटर विद इंटरनेट जो है मैं इजीली व्हाट्सअप पे कॉल करके बात कर सकती हूँ, ठीक है। सिर्फ इंडिया में ही क्या, मैं अगर मुझे अदर कंट्री में बात करनी है तो हम आराम से कर सकते हैं। किसकी हेल्प से कर सकते हैं? इंटरनेट की हेल्प से। तो ये क्या हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा? तो इंटरनेट की वजह से हम फेस टू फेस कम्युनिकेशन कर पा रहे हैं, रिसर्च कर पा रहे हैं। कुछ मेलिंग भेजनी है, कुछ मेल करना है तो भी क्या चाहिए, इंटरनेट चाहिए। बिना बिना इंटरनेट के तो आप मेल भी नहीं भेज सकते हो। इस रिसर्च, आज के टाइम पे रिसर्च में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका इंटरनेट। एजुकेशन में आप यूज़ कर रहे हो, अभी देखो अब आप पढ़ाई कर रहे हो TGT PGT exam की, किसकी हेल्प से कर रहे हो? इंटरनेट की हेल्प से ही तो कर रहे हो। Financial transaction, real time update, तो ये सब क्या है, ये सब आपकी ज़रूरत है किसकी, इंटरनेट की, ठीक है। इसके बाद देखो रिक्वायरमेंट फ्रॉम इंटरनेट कनेक्शन। अब इंटरनेट कनेक्शन होने के लिए आपके पास किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या क्या आपके पास होना चाहिए, आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। सबके सबसे पहले आपके पास हार्डवेयर होने चाहिए, apart from the monitor, keyboard, mouse, ये तो चीज़ बेसिक है, ठीक है, ये तो होना होगा ही। We have the following hardware requirement. आपके पास ये भी होना चाहिए, मॉडम होना चाहिए, ठीक है। मॉडम क्या होता है, मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन होता है, ठीक है। और किसको, किस चीज़ को, डिजिटल को एनालॉग, एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट करने के लिए यूज करते हैं। एनआईसी होना चाहिए, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एनआईसी, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। और आपके पास रैम होनी चाहिए वन जीबी तक, ठीक है। ये आपके हार्डवेयर है। सॉफ्टवेयर में आपके पास क्या होना चाहिए, operating system like Window, Linux, ये होने चाहिए। वेब ब्राउजर होना चाहिए, लाइक इंटर, इंटरनेट एक्सप्लोरर होना चाहिए। अगर आप मेल कुछ भेज रहे हो तो आप कोई ना कोई ब्राउजर तो आप यूज़ करोगे ना अपनी मेल को खोलने के लिए, तो भैया तो आपके पास गूगल क्रोम हो या इंटरनेट एक्सप्लोरर हो, मोजिला फायरफॉक्स हो या नेटस्केप नेविगेटर हो, तो ये आपके पास सॉफ्टवेयर होना चाहिए और ये आपके पास हार्डवेयर होने चाहिए अगर आप, आपको जो है इंटरनेट कनेक्शन की रिक्वायरमेंट है तो, ठीक है। इसके बाद देखो steps to open web browser. तो वेब ब्राउजर को ओपन करने के लिए क्लिक किया आपने वेब ब्राउजर आइकन पे, राइट किया वेबसाइट नेम और एड्रेस बार, ठीक है, देखो इस तरीके से। उसके बाद है click on go to the enter, भाई आपने प्रेस कर दिया एंटर पे, तो इस तरीके से जो है आपको गूगल खुल के आ जाएगा, ठीक है। सर्च इंजन क्या होते हैं? Search engine is a software is a software system that is designed to search for information on a world wide web. Search क्या होता है? एक सर्च इंजन है जो कि software system that design to search the inform search for information on the world wide web, ठीक है। तो search engine like Google, Yahoo, AltaVista, ठीक है। तो फाइंडिंग, डाउनलोडिंग, सेविंग इमेजेस, अगर आपको कुछ फाइंड करना है, डाउनलोड करना है, इमेज को सेव करवाना है, तो भी आप किसका यूज़ करें, इसी का यूज़ करते हैं, है ना। तो इस तरीके से फाइंड करना है तो जो भी आपको फाइंड करना है आप सर्च इंजन पे टाइप करोगे, word web browser search engine पे टाइप करोगे, ठीक है, ओपन करोगे और टाइप कर दोगे, जो भी आपको चाहिए वो आपको ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, डाउनलोड करना डाउनलोड कर सकते हो। ये आपका लास्ट लास्ट है भाई।
इंटरनेट क्या होता है भाई, अब ये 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 आंसर कर देना है यहाँ पर, ठीक है। देखो इंटरनेट क्या होता है, वेबसाइट क्या होती है, डेफिनेशन बता देना, क्योंकि यहाँ से जो है क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो वेबसाइट की भी डेफिनेशन बता देना, इंटरनेट की भी डेफिनेशन बता देना, ठीक है। तो किसी दो ब्राउज़र का नाम, ब्राउज़र के नाम भी बता सकते हो जितने आपको पता। अब आप तो बड़े बच्चों भी, ये तो तीसरी क्लास के बच्चों का काम है, तो आप तो बड़े बच्चे हो, जितने आपको वेब ब्राउज़र पता है उतने वेब ब्राउज़र जो है वो आप कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। इसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स देखो ये इंपॉर्टेंट है। गूगल क्रोम, गूगल क्रोम क्या है, गूगल क्रोम क्या है भाई, Google Chrome is a, internet is a network of क्या होता है, dash is a search engine, the world wide web is based on dash interface. जो वर्ल्ड वाइड वेब है वो किसके ऊपर बेस्ड होती है, ठीक है। एनआईसी स्टैंड्स फॉर, एनआईसी की फुल फॉर्म बतानी है, और ये एनआईसी की फुल फॉर्म जो है वो आपके TGT PGT एग्जाम में भी पूछी गई है, ठीक है। और एनआईसी की डेफिनेशन क्या होती है वो भी बता देना। इसी के साथ आपकी थर्ड क्लास की बुक जो हो, जो है वो होती है कंप्लीट। आई होप आपको ये जो है वो अच्छे से समझ में आई होगी। और ये जो आपका बैच है ZEROSEHEROBATCH, अगर आपको कैसा लग रहा है वो भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, क्योंकि आपके रिव्यू, आपके कमेंट, आपकी जो भी है सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं, आ, क्योंकि इतना बेसिक से करवाना एक बहुत बड़ी बात है, है ना। तो डेली जो है एक एक बुक आपकी कंप्लीट होगी, जिससे आपको सब चीज़ें क्लियर आउट हो जाएंगी, ठीक है। तो भाई बता देना कमेंट सेक्शन में, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूले। एक बच्चा एटलीस्ट जो है तीन बच्चों के साथ शेयर ज़रूर करे, ताकि जो है आगे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास ये वीडियोस पहुँचे, ठीक है। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई क्लास के साथ, कल मिलेंगे फोर्थ क्लास की बुक के साथ, है ना। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।